शालोम। परमेश्वर का सब प्रकार का ज्ञान आपके अंदर बहुत अच्छे होता रहे। आइए हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ेंगे और मनन करेंगे। लूका रचित सुसमाचार उसका दसवां अध्याय अड़तीस से लेकर बयालीस तक। जब वे जा रहे थे तो वह एक गांव में गया और मार्था नामक एक स्त्री ने उसे अपने घर में उतारा। मरियम नामक उसकी एक बहन थी। वह प्रभु के चरणों में बैठकर उसका वचन सुनती थी, परंतु मार्था सेवा करते करते घबरा गई और उसके पास जाकर कहने लगी, हे प्रभु, क्या तुझे कुछ भी चिंता नहीं कि मेरी बहन ने मुझे सेवा करने के लिए अकेले ही छोड़ दिया है? इसलिए उससे कहा कि मेरी सहायता करे। प्रभु ने उससे उत्तर दिया, मार्था, हे मार्था, तू बहुत बातों के लिए चिंता करती और घबराती है, परंतु एक बात अवश्य है और उस उत्तम भाग को मरियम ने चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा। तो प्रभु यीशु जिस घर जा रहे हैं वहाँ पर बहुत ही हिलचाल हमें देखने मिल रही है। मर मार्था काम कर रही है और उस तरफ में यीशु प्रभु समझा रहे हैं, लोगों को काउंसलिंग दे रहे हैं, सलाह सूचन दे रहे होंगे, कुछ शिक्षा दे रहे हैं। उसमें प्रभु के चेले भी बैठे हुए रहेंगे और वहाँ पर मरियम भी प्रभु यीशु के चरणों के पास बैठकर सुन रही है, है ना, क्योंकि यीशु प्रभु के पास वक्त कम था, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा वो अपने चेलों को, अपने शिष्यों को जब भी समय मिलता था वो सिखाते रहते थे। तो इसीलिए वहाँ पर सिखाने के समय में क्या हो रहा है, मरियम जो है वो सुन रही है, मगर मार्था जैसे होता है घर के अंदर, किसी घर पे हम जाते हैं तो लोग हमारे खाने के बारे में चिंता करेंगे, है ना, तो उसी के बारे में सेवा करते घबरा गई ऐसा लिखा है। तो सेवा और क्या होगा, खाना पकाना है, है ना, तो उसका वो काम कर रही है। उसमें क्या हो रहा है, उसके अंदर एक गुस्सा आ रहा है। क्या गुस्सा आ रहा है? अपनी बहन जो है वो उसके पास आके काम करनी चाहिए, है ना। वो वो जगह के लोग जो है वो स्त्रियाँ काम करती है, पुरुष खाना खाते हैं ना, खाना स्त्रियाँ खिलाती है। ऐसे ऐसा संस्कृति है हमारे यहाँ पे भारत देश में और दूसरे कोई कई देशों में ऐसी संस्कृति रहती है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, वही चीज़ है कि बहन लोग खाना पकाना है, भाई लोग खाना खाते हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पर हो रहा है। अभी यहाँ पर एक मुख्य बात है कि सुनना है ना, वचन को सुनना, उसके ऊपर हम देखने जा रहे हैं। तो सुनने के बीच में हमारी जिम्मेदारियां कहीं रहती है, वचन को सुनना, समझना, है ना, वो हमारी जिम्मेदारियों के रहते चलते उस बीच में ही हमें करना पड़ता है। यहाँ पर एक जिम्मेदारी मार्था की है, वो सुनना भी चाहिए और जो सेवा टहल करना वो भी करना चाहिए ना। मरियम का भी जिम्मेदारी है, वो सुनना भी है और वो भी सेवा टहल करना है। दोनों चीज़ उनको उसमें सेवा करने में जो खाना पकाना वगैरह उस चीज़ों में कोई भी इनकार नहीं कर सकते, उनको वो करना है, है ना। यहाँ पर जो मरियम कर रही है उसने उत्तम भाग पसंद किया, ऐसे ऐसे ही प्रभु यीशु कह रहे हैं ना। तो उत्तम भाग पसंद कर लिया मतलब जो उत्तम होता है वो हम पहले करते हैं ना। कहने का मतलब मैं मैं इस चीज़ को ऐसे देख रहा हूँ, आपको भी ये कहना चाहता हूँ, जो भाग आपको, जो आपका मुख्य भाग है, जो उत्तम है, जो आप उस चीज़ को बेस्ट समझते हो, है ना, उत्तम समझते हो, वो उसको आप आखिर में नहीं करोगे, उसको तुच्छ नहीं गिनोगे, उसको आप चलो बाद में कर लेंगे, कोई बात नहीं, ऐसे जब हम सोचते हैं आत्मिक बातों के विषय में, तभी हम ढीले पड़ते जाते हैं। यही यहाँ पर हम सीखने मिल रहा है। मार्था क्या कर रही है, सेवा टहल को ऊँचा देख रही है, क्योंकि उससे लोगों का पेट भरेगा, लोगों को वहाँ पर अच्छे से रह पाएँगे, है ना। भूखे भूखे लोग बैठना अच्छा नहीं है। उसने अच्छा ही सोचा, वो चिंता किया, लेकिन घबरा घबरा गई। क्या घबरा गई? इतने सारे लोग आए हैं तो खाना तो पकाना ही पड़ेगा, है ना। तो इसलिए वो अकेली कर रही है, उससे वो थक रहा थक रही है, उसको टेंशन आ रहा है, है ना। कुछ जैसे हम करते हैं घर के अंदर भी, अगर साथ एक साथ खाली पांच लोग भी आ जाते हैं तो घर के पति पत्नी अगर एक ही कपल है तो उनको टेंशन आ जाता है ना। या दो बहनें हैं, ऐसे इनके जैसा अगर परिवार है, दो ही लोग हैं, तो तीसरा भाई है उसका, भाई लोग तो काम करते नहीं वो उनके संस्कृति के हिसाब से, है ना। यहाँ कोई कोई संस्कृति में हमारे यहाँ करते हैं, उत्तर भारत में करते हैं, है ना। और कुछ कुछ इलाकों में इस तरफ में पूरब में भी, उड़ीसा साइड में भी भाई लोग काम करते हैं, है ना। बाकी साउथ में भी करते हैं, मगर फिर भी कोई कोई जगह पे नहीं करते। तो वो भाई भी नहीं कर रहा है तो बेचारी अकेले पड़ गई, उसका कोई इसमें बड़ा गलती हम नहीं बोल सकते, मगर आ, मतलब पूरा पूरा गलती नहीं बोल सकते, या फिर बहुत बड़ा कर दिया गलत काम वो भी नहीं बोल सकते, मगर एक ये लापरवाही है, है ना, कि आपको लगेगा भैया क्या उल्टा बोल रहे हो। मरियम की लापरवाही नहीं है, मार्था की लापरवाही है। मार्था की आत्मिक चीजों में लापरवाही है, जो शारीरिक बातें दैहिक बातें हैं उसमें उसकी कोई लापरवाही नहीं है, या भौतिक चीजें बोल सकते, दैहिक भी नहीं बोल सकते, जो जीवन जरूरी चीजें है उसमें एक्टिव होना, कामकाज करना, समय देना गलत नहीं है, वो देना ही है। मा, मार्था को भी देना है, मरियम को भी देना है, मगर उसका जो शुरुआत का जो हमारा जो मुख्य भाग जो है, जो मुख्य ध्यान हमारा है, सौ प्रतिशत हमारा जो मेहनत है, है ना, जो ज्यादातर मेहनत किसमें हम कर रहे हैं, वही हमारा भविष्य को तय करेगा, है ना। इसलिए इसको उत्तम भाग यीशु प्रभु बोल रहे हैं, है ना। तो बयालीस में लिखा है, परंतु एक बात अवश्य है, है ना, ये शब्द खास ध्यान रखिए। यीशु प्रभु क्या बोल रहे हैं, इट इज इंपॉर्टेंट, नीडफुल, जरूरी, है ना, बहुत ही जरूरी। और मूल भाषा में इसको अगर हम देखने जाए तो उसमें लिखा है कि जो हमारी एक तरह का जो मुख्य, वो बोलते हैं ना, हमारा कर्तव्य, जो हमारा कर्तव्य है, जो हमारा ज़िम्मेदारी के साथ का एक जरूरियात की ज़िम्मेदारी, दोनों एक जैसे लग रहा है। खाना पकाना, खाना के लिए जैसे हम लोग कामकाज के लिए जाते हैं, उसी के लिए जाते हैं, घर का भरण पोषण हो जाए, घर के लोग खाना खाए, घर के लोगों को तक सब चीज़ें हो, है ना, सब लोग को फीडिंग मिले, हाँ, खाना मिले, इसके लिए हम क्या करते हैं, कामकाज करने के लिए बाहर निकल जाते हैं। सेवक हो या विश्वासी हो या कोई भी हो, सबको मेहनत करके खाना पड़ता है, वो नियम है, कानून है, वो पहले से ही है, है ना। इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि एक है शरीर के लिए हम दौड़ना, एक है आत्मा के लिए दौड़ना, है ना। तो इसमें जो उत्तम क्या है दोनों में से, है ना, इसलिए यीशु प्रभु उसको पहले से बोल दिया, जो एक अवश्य भाग है, जो मतलब एक ड्यूटी है, एक मुख्य कर्तव्य है तुम्हारा, वो क्या है, उत्तम भाग जो है वो है सुनना, सीखना, परमेश्वर से जानना, है ना। तो मरियम ने उसको पसंद कर लिया है, उसने उसको क्या कर लिया, चुन लिया है, है ना, उत्तम भाग को चुन लिया है, पसंद कर लिया है। सी हैज चूजन, मैरी ने पसंद कर लिया, मरियम ने पसंद कर लिया, मतलब उसने वो चुन लिया उसमें से, है ना। कई सारी चीजें हैं, है ना, जैसे बहुत सारी चीजें हैं, उसमें से आप जैसे सोना, चांदी, हीरा, जवाहरात, कई चीजें पड़ी हुई है ना, उसमें से उत्तम भागी व्यक्ति पकड़ेगा जिससे ज्यादा मुनाफा हो, है ना। वही चीज यहाँ पर ऐसे ही देखना है। आपके पास शारीरिक काम भी है, उसमें ज्यादा आप टाइम दे के उसमें ज्यादा स्किल कमा के आगे बढ़ सकते हो, है ना। इसमें दुनिया में आपको आदर मिलेगा, दुनिया के लोग आपको मेहनत करने वाले को कुछ स्किल मिल जाती है। आज के इस जमाने में तो यूट्यूब का जमाना है, वो है ना, अलग-अलग सोशल मीडिया का जमाना है, इसमें लोग अपना स्किल को रख के आज इन दिनों में स्टार बनते जा रहे हैं। हमारे कई विश्वासी लोगों का भी मन ऐसे हो जाता है, मुझे भी ऐसे करते करते मुझे आगे बढ़ना है, दुनिया में मुझे नाम कमाना है, ऐसे सोचते हैं, है ना। तो ये जो है वो फुल पूरा आवश्यक भाग नहीं है, क्योंकि दुनिया की बातें जाए जाने वाली है। इसका मतलब ये नहीं हमें पढ़ाई नहीं करना, हमें नौकरी नहीं करना, हमें बस चलो ऐसे ही जिंदगी जी लेना चलेगा, कोई बात नहीं, कुछ भी हम कर लेंगे, ऐसे करके मतलब हम दुनिया के अंदर काम कर लेंगे, दुनिया का ही हमें वो रहना, ये बात मतलब हमें नौकरी करना है, ये करना, ये जरूरी नहीं है, ऐसे नहीं कह रहे हैं ना। कामकाज करना पड़ेगा आपको, है ना, कामकाज करने के लिए, घर के लिए, मगर उसमें प्रभु का अगर आप समझ सकती है, है ना, लोग क्यों काम करते, क्यों लोग ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम देते, बिजनेस क्यों करते, क्योंकि उनको मुनाफा चाहिए, है ना। आखिर में जैसे नई नई नौकरी में भाई लोग लगते, बहन लोग लगते, तो हम पूछते हैं तो पहले शुरू में जवान लोग कोई कंपनी में लगेंगे तो बोलेंगे मुझे ये डिपार्टमेंट में ज़्यादा सीखने नहीं मिल रहा है, वो डिपार्टमेंट में जाऊंगा उसमें ज़्यादा सीखने मिलेगा। कोई कंप्यूटर वाला होगा बोले तो ये स्किल मुझे चाहिए, वो स्किल नहीं चाहिए, मुझे मुझे ये लैंग्वेज सीखना है, वो लैंग्वेज सीखना है, इसमें ज़्यादा मुझे सीखने मिलेगा। ऐसे शुरू के पाँच छः साल ही लोग ऐसे सोच सकते हैं जवानी के जोश में, चलो, या फिर ऐसे सोचेंगे मैं ज़्यादा अच्छा सीखूंगा तो कोई कोई होते जो आगे सोचते हैं कि चलो मुझे सीखना है। मेन तो यही कारण होता है, सब लोग उनके लीडर्स लोग जो क्या बोलते हैं, उनके जो सीनियर लोग हैं वो बोलते हैं, है ना, कि आप ऐसे सीखोगे तो आपको ज़्यादा मुनाफा, मेन चीज़ मुनाफा है ना। आप क्यों स्किल डेवलप करना चाहते हो, क्यों आप अपने आप को कौशल्य वाला बनाना चाहते हो, अपने आप को क्यों मजबूत बनाना चाहते हो, भौतिक रूप से मैं कह रहा हूँ, दुनिया की बातों में, है ना, क्यों करना चाहते हो? क्योंकि आपको सही मुनाफा चाहिए। मगर ये एक तरीका विश्वासी जन का नहीं होना चाहिए, यही प्रभु यीशु यहाँ सिखाना चाह रहे हैं। तुम्हारा ये तरीका नहीं होना चाहिए। अगर मरी मा, मार्था अगर प्रभु यीशु के बात वो भी सुनने के लिए आके बैठ रही है, है ना, तो प्रभु यीशु को ये बात बोलना ही नहीं पड़ता, या ना मार्था को चिल्लाना पड़ता, है ना। प्रभु यीशु को पता है किसको कब छोड़ना, तो वो समय पे छोड़ भी देते हैं। ऐसा जरूरी थोड़ी है कि प्रभु यीशु हमेशा बोलते रहेंगे, है ना। प्रभु यीशु कोई बार उनका समय होता तो निकल जाते थे, वहां लिखा है क्लियर कट, वो निकल जाते थे। तो प्रभु यीशु ऐसे समय पे समझा रहे थे जब खाने का इतना आवश्यकता नहीं था, इसलिए बोल रहे आवश्यक पहला ये है, है ना, तुम बाद में भी खाना पका सकते हो, ठीक है ना। तो यही बात है कि हम लोग क्या है, जैसे अभी ये मार्था अगर प्रभु के पास सीख के जा रही है, फ्रेश रहेगी, मन में खुशी रहेगी, उसके साथ जब खाना पकाने जाएगी तो डर भी नहीं रहेगा, आराम से अच्छे से खाना फटाफट बन जाएगा, है ना। जब इंसान, मेन चीज इंसान के मन की है, इंसान का मन, मनुष्य का मन, पुरुष हो या स्त्री हो, अगर प्रफुल्लित नहीं है, खुशी नहीं है, है ना, उसके अंदर ज्ञान बुद्धि की कमी है, तो उसको समय जो एक मिनट का काम एक घंटे में हो जाए होगा। अगर एक घंटे का काम है तो दस घंटा भी हो सकता है, है ना। जैसे मैं एक बार मेरा काम कर रहा था, सॉफ्टवेयर बना रहा था, उसके अंदर ऐसे ही हो रहा था कि जो पंद्रह बीस मिनट का काम था उसमें तीन घंटा से मैं लगा हुआ था, क्योंकि मुझे पता नहीं कैसे करना है ना। फिर जो भाई के पास मैं बैठा था उनको बोला, भाई तू थोड़ा जो काम करने के लिए जहाँ पर मैं गया था उनको उसके घर पे ही हम काम कर रहे थे, दूसरे दिन कस्टमर को देना था, तो हमने बोला ग्राहक को वापस करना भी है, सॉफ्टवेयर देना है, अब क्या करेंगे, तो इसलिए मुझे थोड़ा आधा घंटा दे दो बस। तुम बोल रहे क्या करोगे, मैं टेरेस पे जाके थोड़ा मुझे फ्रेश होना है, थोड़ा आधा घंटा दे दो, है ना। तो उसको मैं पूरा बात नहीं बोल पाया, मैं प्रे करूंगा, प्रभु से बात करूंगा, ये सब कुछ नहीं बोला। मैंने उसको बोला तुम खाली आधा घंटा दो, इसके बाद ये तीन घंटा से मैं एक ही काम कर रहा हूँ, ये मैं थोड़े समय में निपटा लूंगा, ये गारंटी। फिर वो आधा घंटा दिया, ठीक है चलो, मैं आधा घंटा थोड़ा ऊपर गया, वो भी भैया भाई टहल रहा था, मैं भी टहल रहा था टेरेस के ऊपर, छत के ऊपर। मैं टहलते टहलते परमेश्वर से बात करते करते परमेश्वर की उपस्थिति में गया, उसमें थोड़ा मुझे खुशी मिला, थोड़ा आनंद मिला, शांति हुआ, ऐसा हमारा मन शांत हुआ। उसके बाद मैं वही काम करने गया, मैं तुरंत फटाफट बीस मिनट में वो काम खत्म कर दिया, है ना। वो काम हो गया, सक्सेस हो गया, है ना। ऐसे ही परमेश्वर यही चाहते हैं कि, है ना, कि हम पृथ्वी पर जो हमारा कर्तव्य हो तो करना ही है, उसमें मना नहीं है। प्रभु बोलते हैं वो ठीक है मार्था तुम चिंता कर रही हो, बोल रहे हैं ना, क्या लिखा है, बहुत बातों के लिए चिंता करती हो। मतलब मन किससे भरा हुआ है? बहुत बातों से। कौन सी वो बहुत बातें क्या है? वही जो चाहिए वो, है ना? जरूरतों के बारे में गलत चिंता नहीं, उसके मन गलत चिंता से नहीं भरा हुआ है, कुछ ऐसा नहीं व्यर्थ चिंता से नहीं भरा हुआ है ना? क्या चिंता से भरा हुआ है? लोग किसी कई लोग बोलते थे व्यर्थ है ये सब, है ना? ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ठीक है, दुनिया का है, हम काम कर रहे हैं, खाना खाने के लिए कर रहे हैं, ये गलत तो नहीं है ना, व्यर्थ चिंता तो है नहीं। अब एक जगह पर समझ लो मीटिंग करना, पचास लोग, पास्टर लोग इधर उधर घूम रहे हैं तो विश्वासी लोग बोलेंगे क्या इधर उधर घूमते रहते, या फिर पास्टर आके स्टेज पे आके बोलेगा है कि तुम चलो अभी ये सब खाना वाना व्यर्थ है, आज पूरे दिन उपवास करके मीटिंग करेंगे, तो दूसरे दिन तीन दिन का मीटिंग होगा, दूसरे दिन ही लोग भाग जाएंगे, नहीं मुझे कुछ काम है ऐसे करके सब भाग जाएंगे, उपवास करके कौन मीटिंग अटेंड करेगा, है ना? ठीक है, कोई कोई संस्था में एक दिन का रखते हो वो बात अलग है, एक दिन का तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बीच बीच में पाँच दिन है तो एक दिन रख दिया, कोई इश्यू नहीं, मगर तीन दिन का मीटिंग है, बोल रहे तीनों तीन दिन तुमको फास्टिंग करवाएंगे, आखिरी दिन में खाना खिलाएंगे, तो कैसे रहेगा, है ना? ये जरूरी है, मतलब वो चीज में हमें जरूरत भी है, जरूरत की चीजों को चाहिए, मुझे खाना भी चाहिए चाहिए प्रभु यीशु कह रहे हैं, मगर उससे मन भर के रखना, चिंता रखना, उसके बारे में घबराना, शुरुआत ही वहां से ऐसी हो रही है कि वो मार्था सेवा करते हुए घबरा गई, है ना? मतलब उसको सूझ नहीं रहा है क्या करेंगे। तो सोचिए ऐसी हालत के अंदर व्यक्ति अगर काम करेगा तो क्या ज्यादा पका भी नहीं पाएगा, गड़बड़ होगा, है ना? मरियम ने क्या सोचा, चलो ये काम तो मैं बाद में कर लूंगी शांति से, पहले मेरे प्रभु क्या कह रहे पहले सुन लेता हूँ ना। तो वैसे ही जब आप कुछ भी करते हो उसके पहले अगर आपका प्रभु के साथ एक नाता अच्छे से रिश्ता है, प्रभु की बात मानते हो, प्रभु की बात सुनते भी हो और मानते भी हो, ऐसा एक रिश्ता होता है ना। ऐसा खाली प्रार्थना करने वाला, आराधना करने वाला ही नहीं, साथ ही साथ वो जो भी प्रभु आपसे कह रहे हैं वो करने वाला एक, एक संबंध है आपका, है ना, बात मानने वाला संबंध। तो गारंटी है कि आपका कोई भी काम आप करोगे उस काम में आपको सफलता मिलना ही है। वो काम बराबर बराबर नीट एंड क्लीन रहेगा, है ना, परफेक्ट रहेगा। मैंने देखा जब जब मैं आ, मेरा सेवक का काम हो या फिर मैं कोई पढ़ाई पहले करता था तभी भी, पढ़ाई के बाद मैं नौकरी किया उसके बाद भी, और अभी सेवक का काम कर रहा हूँ, तीनों तीन काम में मैंने ये चीज़ खास देखा, जब मैं प्रभु के साथ मेरा संबंध अच्छा है, प्रभु से बातचीत हो रही है, मेरा मन प्रभु के साथ आनंद में है, प्रभु के सुनने में मुझे मजा आ रहा है, है ना, तब तब मेरे काम में कोई गड़बड़ नहीं। मगर जब मुझे प्रभु के वचनों को सुनने में मैं इंटरेस्ट नहीं ले रहा हूँ, खाली सुनने की खातिर बैठा हूँ, वो सुनते सुनते भी मेरे अंदर कई सारी चिंता घूम रही है, ये करना है, वो बाकी है, इसके बाद ये करना, मेरा मन उसमें भरा हुआ है, प्रभु के वचन पास्टर जी प्रचार कर रहे हैं उसमें मुझे अंदर जाने का जगह ही नहीं है, वो दूसरे चिंताएं बहुत सारी भरी हुई है। ऐसा नहीं कि देखिए वो घर कोई इतना बड़े भी नहीं हो गया ना, वो इतने भी पैसा वाले पैसे परिवार नहीं था, है ना, मरथा मार्था और मरियम वगैरह कुछ जमाने में उनको गलत काम करके भी पैसा कमाना पड़ा, है ना। तो सोचिए गरीबी होगा तो इतना बड़ा घर तो होगा नहीं। तो प्रभु बोल रहे, प्रभु का आवाज तो बहुत भारी होगा, इतना साल से प्रचार कर रहे हैं, कई प्रचारक को आपने देखा होगा चिल्ला चिल्ला के प्रचार करके उनका आवाज बहुत भारी हो जाता है ना।
प्रैक्टिस हो जाता है। तो यीशु प्रभु एक व्यक्ति को तो नहीं प्रचार कर रहे थे, वहां पर प-, सारे पतरस, याकूब, यूहन्ना बारह चेले बैठे हैं, तो बारह लोगों को बोलना है तो थोड़ा चिल्ला के बोलना ही पड़ेगा। तो सोच के देखिए, उस समय में यीशु प्रभु चिल्ला के प्रचार कर रहे, तो मार्था वो भी नहीं सुनाई दे रहा उसको, उसको क्या देख रहा है अब, टमाटर, आलू है, तेल, ऑलिव ऑयल है कि नहीं है, इधर से वो द्राक्षरस आया कि नहीं, इसके बाद ये हुआ कि नहीं, ये वहां से ग-, ग-, चूल्हा जलाना है, चूल्हा अभी तक नहीं जला है, अरे मरियम कहाँ मर गई, ऐसे ऐसे उसके मन में <laughs> विचार आ रहा है। देखा तो उधर प्रचार सुन रही है, अरे प्रचार सुन रही है, यहाँ पर मेरा क्या हालत है, है ना। आपने मैं, मैं भी कई परिवारों में देखा है, इधर प्रचार चिल्ला से कितना भी माइक में बोलेगा, आखिर में किचन में काम करने वाले से पूछेंगे एक शब्द भी याद नहीं, वहां तक जाओ, आवाज, आवाज तो जा ही रहा है, है ना। मतलब प्रभु यीशु ये भी कह रहे हैं कि तुम वो काम करते करते भी सुन सकते हो, है ना। वो ऐसा जरूरी नहीं है कि ऐसे ही बैठ के चलो बैठ के, वो उत्तम भाग है, मतलब उसको वो ची-, वो भाग, ये भाग अलग है, हाँ, साथ साथ सुनना भी थोड़ा अलग है, मगर एक मैं सजेशन दे रहा हूँ, है ना। कई बार हमारे पास टाइम नहीं रहता है, तो हम ऐसे मतलब उत्तम भाग मतलब हमको उस भाग को अपने पहले स्थान पे रखना है, उसको हम इधर उधर, अ, क्या बोलते हैं उसको, कुछ भी हम, अ, सोच के चलो कोई बात नहीं, ऐसे केयरलेस छोड़ दिया तो हमको वचन सुनाई नहीं देगा, हमारा मन चिंता में ऑटोमेटिक भर जाएगा। यही मार्था के साथ हो रहा था, है ना। तो लोगों की चिंताओं को, लोगों की ची-, बातों को, दुनिया की सोच को देखते देखते हमारे अंदर क्या आ जाता है, एक तरह का चिंताओं से मन भर जाता है, ध्यान हमारा प्रभु के वचन की ओर नहीं रहता। अगर मर मार्था मर, अगर घर में घबराई नहीं होती, है ना, तो वो भी मरियम के जैसे उस आवाज को सुन के आकर्षित होके उधर जाके बैठ जाती, है ना, वो रह नहीं पाती। तो वैसा एक अनुभव मेरे भाइयों बहनों हम सबको इन दिनों में चाहिए ही चाहिए। अगर इसमें आप डाउन हो रहे हो, आपके अंदर आत्मिक तरीके में कुछ ना कुछ, मैं वो शब्द नहीं बोलना चाहता मगर कुछ ढीलापन आ गया, बीमारी आ गई, मंद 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 हो गए हो आप, मतलब ढीले पड़ गए हो, ठंडे पड़ गए हो, है ना। अगर आपको वचन सुनने में, आप पूरा वचन, मैं भले कितना भी प्रार्थना कर रहा हूँ फिर भी वचन मुझे ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है, मतलब मेरी प्रार्थना में भी मेरी कल्पनाएं चिंताएं ज्यादा है। मैं कई बार ऐसे अनुभव करता हूँ, है ना, तो मैं समझ लेता हूँ। फिर मैं क्या करता हूँ, अभिषेक में भरपूर हो जाता हूँ, वचनों को चिल्ला के प्रार्थना करता हूँ, बोलता हूँ वचनों से प्रार्थना, वचनों को ले लेकर प्रार्थना करता हूँ, उपस्थिति में कैसे भी मुझे प्रभु का आनंद चाहिए, है ना। तब मैं क्या हो जाता हूँ, अच्छा चलो अभी रिफ्रेशमेंट है। फिर मैं कोई भी वचन किसी भी प्रचारक का, भले कोई छोटा बच्चा भी प्रचार कर रहा है, उसको मैं ले पाता हूँ, है ना। वरना मुझे क्या होगा, अगर ऐसा है मैं ध्यान नहीं है, मेरा प्रथम स्थान नहीं है, इस उत्तम भाग को मैंने तुच्छ गिन लिया है, ढीला भाग में चला गया, प्रथम भाग से दूसरे भाग पर लेके चला गया, केयरलेस चला गया, तो मुझे सब जगह में प्रभु की जितनी भी आत्मिक बातें हैं उन सब में मुझे कष्ट रहेगा। प्रभु का एक वचन का एक अध्याय भी पढ़ने में मुझे कष्ट होगा। ये आप सबका अनुभव होगा। अगर अभी भी इसी अनुभव को आप रिपीटेशन में लेके जा रहे हो तो ये सही नहीं है। ये उत्तम भाग को आपने तुच्छ गिना है, आवश्यक चीज को आपने साइड कर दिया है, आपको वापस उस भाग में आना ही पड़ेगा। नहीं आओगे तो आपके लिए वो फंदा, गले का एक फंदा बन जाएगा, गले का एक क्या बोलते हैं, एक जंजीर गले में जो आता है ना, फांसी, गले का फांसी बन जाएगा, ये चिंता है, है ना। तो इसीलिए मार्था के ऊपर से हमें सीखने मिल रहा है कि हमें कोई भी परिस्थिति हो, आप उस समय में थोड़ा शांत रह जाइए, थोड़ा नहीं ज़्यादा, पूरे पूरा अपने आप को शांति में लाइए, प्रभु को वचनों को सुनिए, क्या बोल रहे हैं प्रभु, क्या कह रहे हैं, व्हाट इज नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, आगे का क्या मार्गदर्शन है वो देखिए, प्रभु क्या कहना चाहते हैं। आप बैठोगे तो पता चलेगा, है ना। बिजनेस फ्लॉप हो गया ब्रदर, जीवन में कष्ट आ गया, मेरे परिवार में बीमारी आ गया, इसके बाद हम कहाँ जाएंगे, दस जगह पूछने जाएंगे, अविश्वासी से सलाह लेंगे, विश्वासी से सलाह लेंगे, सबसे पूछने से अच्छा है प्रभु के चरणों में बैठिए, वचन सुनिए, है ना। कलीसिया में जो वचन चल रहा है वो भी अच्छे से सुनिए, कई बार उसमें से भी आपको जवाब मिल जाएगा। आजकल यूट्यूब में शुरू हुआ है तो अच्छे जो जिसको आप जानते हो व्यक्तिगत रूप में, ऐसे लोगों को यूट्यूब में देखिए, है ना, जिनको आप मिले हो, सबको मिल देखने के, सबका चरित्र आपको पता नहीं है, इसलिए मैं कह रहा हूँ। तो जिनको आप देखो, जिनको आप मिले हो, जिनका चरित्र आपके सामने है, ऐसे लोग को सुनिए, सीखिए उनसे, है ना। तो वैसे करते करते आप उत्तम भाग को आप प्रथम स्थान में लेके आ जाओगे, फिर आप बेदरकार नहीं रहोगे, आपका जीवन में काम होते रहेगा मरियम के जैसे, है ना। और प्रभु इसमें क्या गारंटी देते हैं, कोई उससे छीन नहीं सकता, है ना। जब आप चुन ले, ये भी एक चीज़ मैं आपको आखिर में कहना चाहता हूँ, जब आप चुन लेते हो ना, ये बात खास बहुत आवश्यक है इन दिनों में, जब आप ठान लेना है, चुनना मतलब ठान लेना, है ना, मुझे प्रभु की उपस्थिति में बैठना ही है, तो प्रभु भी आपके लिए परिस्थिति खड़ा कर देगा, ये गारंटी है, है ना। कोई बोलता है मुझे प्रार्थना का समय नहीं मिलता है ब्रदर, प्रार्थना कर ही नहीं पाता हूँ, मेरे से हो ही नहीं पाता है, मैं नहीं कर पाती हूँ। अगर आप ऐसे बोल रहे हो, इसका मतलब आप चुनने में गलती कर दिया। आप बाकी सब चीज़ों को चुन रहे हो, मगर इस भाग को प्रभु से सुनना, प्रभु से बात करना, प्रार्थना करना, इसको आपने तुच्छ गिन लिया है। इसलिए पश्चाताप करके हम वापस अपने पहले प्रेम में आ जाना है, प्रभु से प्यार करना, प्रभु से सुनना, जिससे हम प्यार करते हैं उससे हम ज़्यादा सुनते हैं, उसकी बातों को ध्यान देते हैं, उसकी एक एक चीज़ों को ध्यान देते हैं, है ना। क्या कह रहा है, कैसे कह रहा है, क्या शब्द इस्तेमाल कर रहा है, सब हम ध्यान देते हैं। अगर हम जिससे प्रेम नहीं कर पाएंगे, प्रथम स्थान में यीशु की बातों को नहीं लेके आ जाएंगे, तो हम उसका सुनने में गड़बड़ करेंगे, है ना। सुन नहीं पाएंगे, सुनेंगे तो भी ध्यान नहीं दे पाएंगे। मरियम को भी, मार्था को भी सुनाई दे रहा था, फिर भी वो ध्यान नहीं दे पाई, है ना। तो मरियम ध्यान दे पाई, तो उसके बारे में अच्छा बात बोला गया कि वो अवश्य भाग को पसंद कर लिया। इस वचनों के द्वारा प्रभु आपसे बातें करें। आमीन।